हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Geographic tongue के बारे में। जो patches आ जाते हैं जीभ में, जो धब्बे जैसे आपको दिखते हैं, ये क्या होते हैं, किस कारण से ये बनते हैं, क्या प्रॉब्लम इसके कारण आपको हो सकती है, ट्रीटमेंट क्या दिया जाता है, ये सारी बात करेंगे। और सबसे मेन जो आपने कई बार पूछा हुआ है कि कहीं हमें कैन्सर तो नहीं हो गया, ये कैन्सर के लक्षण तो नहीं है, आगे चल के कैन्सर तो नहीं हो जाएगा, तो इसी को हम क्लियर करेंगे, अच्छे से इसको समझेंगे। वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है और अगर चैनल में नए हैं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को क्लिक कर लेंगे नोटिफिकेशन के लिए। चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry. चलिए समझते हैं, जीभ के टंग के अलग अलग डिसऑर्डर होते हैं जिनकी हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन आज हम स्पेशली समझ रहे हैं Geographic tongue के बारे में। जो टंग डिसऑर्डर है उनमें से एक है Geographic tongue. ये क्या होती है, इसमें आपको patches दिखेंगे, जो रेड patches दिखते हैं जीभ में, वाइट रेड patches आपको दिखेंगे और ये आइलैंड जैसे दिखते हैं। जैसे आइलैंड होता है कि चारों तरफ से पानी होता है और बीच में एक जगह होती है जिसको हम आइलैंड बोलते हैं, ऐसे patches इसमें दिखते हैं जो पिंक से लेकर डार्क रेड तक हो सकते हैं। कुछ केसेस में ये बिल्कुल वाइट दिखते हैं, हल्के से आपको वाइट patches भी इसमें दिखते हैं। इसको हम बोलते हैं Geographic tongue. और मेडिकल टर्म में इसको हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं Benign migratory glossitis. Glossitis मतलब जीभ का इन्फ्लामेशन, माइग्रेटरी मतलब ये एक जगह से दूसरी जगह भी हो सकता है। जीभ में ये जगह जो स्पेस है वो चेंज करते रहते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर केस में चेंज करे, लेकिन हो सकता है आपको एक जगह दिख रहा है, कुछ समय बाद ये चेंज करके दूसरी जगह में दिखेगा। और बिनाइन, तो ये आपको समझना है, दो टर्म होती है, बिनाइन और मैलिग्नेंट। बिनाइन मतलब होता है कि हार्मलेस कंडीशन, जो ये कैंसरस ग्रोथ नहीं है। जो सबसे ज़्यादा आपने पूछा है, यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ, ये कैंसर की ग्रोथ नहीं है। बिनाइन मतलब जो इसके सराउंडिंग टिश्यूज़ होते हैं उनसे ये इन्वेड नहीं करता, मतलब ये बढ़ता नहीं है। और एक टर्म होती है मैलिग्नेंट, जो ट्यूमर्स के लिए यूज़ होती है। मैलिग्नेंट मतलब जो हमारे टिश्यूज़ हैं, सराउंडिंग टिश्यूज़ हैं, उनमें इन्वेड करता है, बढ़ते जाता है, उसको हम बोलते हैं मैलिग्नेंट। उसी से बनता है मैलिग्नेंसी, जो कैन्सर जिसको हम बोलते हैं। अब ये अलग टॉपिक है, इसको हम किसी और वीडियो में समझेंगे। तो ये होता है बिनाइन। तो इसमें डरने जैसी कोई बात नहीं होती है, जनरली ये हो जाता है, कॉमनली इसको देखा जाता है Geographic tongue को। तो बिनाइन है, कैंसरस ग्रोथ नहीं होती है। कैसे दिखता है, रेड patches दिखेंगे, आइलैंड जैसे patches इसमें दिखते हैं। चलिए और समझते हैं।
सिम्टम की बात करें, लक्षण की बात करें तो इसमें ऐसे कोई लक्षण नहीं होते हैं। कॉमनली ये हो जाता है, इसमें आपको कोई लक्षण नहीं होगा कि आपको कोई दर्द हो रहा है या सेंसिटिविटी हो रही है, सेंसेशन आपको कुछ हो रहा है। लेकिन जब कुछ केसेस में अगर ये थोड़ा ज़्यादा होता है तो बर्निंग सेंसेशन आपको हो सकती है, जलन जैसी आपको महसूस हो सकती है। और साथ ही साथ बर्निंग सेंसेशन के साथ साथ ऐसा हो सकता है कि कुछ स्पेशल कोई ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप खाते हैं या फिर कुछ हैबिट है जिनको आप करते हैं, जैसे स्मोकिंग है या कुछ टोबैको प्रोडक्ट लेते हैं या फिर कोई ऐसी चीज़ है जो खाते हैं तब ही आपको बर्निंग सेंसेशन होती है, तो वो आपको नोटिस करना है। तो जनरली इसमें कोई सिम्टम आपको नहीं दिखेंगे, बर्निंग सेंसेशन कुछ केसेस में हो सकती है, डरने जैसी इसमें कोई बात नहीं है, कैन्सर ये नहीं है, ये आपको दिमाग से पहले निकाल देना है। और जैसे हमने पहले बात किया, स्मूथ रेड पैचेस होते हैं और चेंज करते हैं, लोकेशन को चेंज करते रहते हैं। तो अगर ये एक जगह हो रहे हैं फिर दूसरी जगह हो जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा डरना नहीं है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, कैन्सर तो नहीं हो जाएगा। चलिए और समझते हैं। अब बात करते हैं इसके Causes की, कारण क्या होते हैं। तो इसके जो कारण हैं वो अननोन है, मतलब ऐसा कोई डेफिनेट कारण इसके बारे में नहीं बताया गया है कि ये करने से या फिर इस कारण से ये हो रहा है, ग्लोसाइटिस हो रहा है, जो Migratory glossitis है, Geographic tongue जिसकी हम बात कर रहे हैं, ऐसा कोई स्पेसिफिक कारण इसका नहीं है। लेकिन कुछ कारण बताए गए हैं, जैसे स्ट्रेस, अगर स्ट्रेस है इसके कारण ये हो सकता है, या फिर कोई आपकी हैबिट है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कुछ कंटिन्यूस हैबिट है जिसके कारण आपको ये हो सकता है, या फिर केमिकल बर्न से हो सकता है, एसिडिटी अगर ज़्यादा है, अगर केमिकल्स ज़्यादा आपके रिलीज़ हो रहे हैं उसके कारण ये हो सकता है। इसके अलावा किसी चीज़ से एलर्जी है आपको, उसके कारण हो सकता है। हार्मोनल इम्बेलेंस के कारण ये हो सकता है, हार्मोन्स में अगर इम्बेलेंस हो रहा है तो ये हो सकता है। इसके बाद जो डायबिटिक पेशेंट हैं, जो पहले की स्टडीज़ में बताया गया है, जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनमें भी Geographic tongue देखने को मिलती है। तो ये कुछ कारण है, जनरली तो अननोन है, कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं है, लेकिन ये कुछ रीज़न है, कारण है जिनके कारण ग्लोसाइटिस देखने को मिल सकता है। चलिए अब यहाँ पर एक बात आपको समझनी है, जैसे मैंने आपको पहले बता दिया कि ये कैंसरस ग्रोथ नहीं है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ये बढ़ रहा है, काफ़ी समय से है, तो आपको इसको एक बार चेकअप ज़रूर करवाना है। डिफरेंशियल डायग्नोसिस डॉक्टर्स बनाते हैं, जो अलग अलग और भी डिसीज़ हैं जो आगे की वीडियोस में हम बात करेंगे और कुछ वीडियोस में बात की भी हुई है। तो ऐसे डायग्नोसिस होते हैं जैसे ये ल्यूकोप्लेकिया भी हो सकता है, कैंडिडियासिस भी हो सकता है, लाइकन प्लेनस हो सकता है, केमिकल बर्न्स जैसे मैंने बताया, ऐसी कंडीशंस के कारण भी ऐसे पैचेस दिख सकते हैं।
बहुत सिमिलर patches होते हैं, सिमिलर प्रॉब्लम्स होती है, फिशर टंग होती है, तो इनका चेकअप कराना एक बार ज़रूरी है। तो अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम है लंबे समय से, किसी किसी को ये जो प्रॉब्लम है लाइफ टाइम भी रहती है कि उनकी टंग ही ऐसी है, शुरू से ऐसी है और लास्ट तक ऐसी ही रहती है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं करती है क्योंकि कैंसरस नहीं है। लेकिन फिर भी एक बार हमें इसे चेक कराना है और अगर कुछ प्रॉब्लम हो रही है, बर्निंग सेंसेशन हो रही है, तो ज़रूर एक बार आप इसको चेक कराइए। चलिए अब समझते हैं इसका ट्रीटमेंट। तो Geographic tongue जो है ये बिना किसी ट्रीटमेंट के ठीक हो जाता है। अगर थोड़ा बहुत आपको किसी कारण से हुआ है तो धीरे धीरे करके ये खुद से ही ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको किसी हैबिट के कारण हो रहा है, अगर आप नोटिस करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया आपको नोटिस करना है कि कुछ खाने से हो रहा है या फिर स्मोकिंग से या फिर जो टोबैको प्रोडक्ट है या और जो चीज़ें हैबिट है आपको खाने की उसके कारण हो रहा है, तो आपको नोटिस करना है और उसको आपको बंद करना है, तो भी Geographic tongue ठीक हो जाता है। और क्या हो सकता है, अगर आपको टंग में पेन है, दर्द हो रहा है या बर्निंग सेंसेशन है, तो इसके लिए आपको एनाल्जेसिक्स, पेन किलर्स दी जाती हैं और टॉपिकल एनेस्थीसिया दिया जाता है। जो जीभ है ऊपर कुछ देर के लिए जो बोलते हैं सुन्न हो जाती है, तो उससे आपको रिलीफ होता है। और ज़रूरत है तो स्टेरॉइडल मेडिसिन दी जाती है, पेस्ट दिए जाते हैं, जो जेल होते हैं वो आपको लगाने के लिए इसमें दिए जाएंगे। और इसके बाद भी कुछ लोगों में, जैसे हमने बात की, नॉर्मली ये होता है, जीभ ही ऐसी होती है और लास्ट तक ऐसी ही रहती है, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, जैसा मैंने पहले कहा, एक बार आप चेकअप ज़रूर करा सकते हैं। तो ये हमने आज बात की Geographic tongue के बारे में, जो Migratory glossitis है इसके बारे में। होपफुली आपको हेल्प मिली होगी। अगर आपको कुछ कन्फ्यूज़न था, जैसा आपने कई बार पूछा हुआ है कि ये कैन्सर तो नहीं है, तो वो आपका कन्फ्यूज़न क्लियर हुआ होगा। तो केयर रखिए अपनी और चेकअप ज़रूर करा सकते हैं आप इसके लिए। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो इसे आपको लाइक करना है और शेयर कर दीजिए जिनको ज़रूरत है, और जो आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। और कमेंट सेक्शन में आकर बताइए किन टॉपिक पर और वीडियोस आप देखना चाहते हैं। इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.